हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपका आठवीं कक्षा गणित के इस वीडियो लेक्चर में। आज हम पाठ बारह समीकरण के अंतर्गत प्रश्नावली बारह दशमलव दो के प्रश्न क्रमांक छह, सात और आठ को इस वीडियो में पूरा करेंगे। तो चलिए प्रश्न क्रमांक छह को ध्यान से पढ़ते हैं और यहाँ पर क्या जानकारी दिया है इसको समझते हैं। तो देखिए क्या बोलता है, एक परिमेय संख्या का हर उसके अंश से दो अधिक है। तो ये आपको पहला कंडीशन है, ठीक है। यदि अंश चार गुना कर दिया जाए और हर में आठ जोड़ दिया जाए तो नवीन संख्या चार बटा तीन हो जाती है। ये आपका दूसरा कंडीशन है, ठीक है। तो दो कंडीशन है। अब यहाँ पर मूल संख्या कब ज्ञात कर पाओगे, जब आपको अंश और हर पता हो। अब यहाँ पर अंश और हर में से दोनों में से किसी एक को आपको मानना होगा, ठीक है। हर और अंश में से दोनों में से किसी एक को आपको मानना होगा, लेकिन आप मानोगे उसको जिसका वैल्यू स्वतंत्र होता है। किसको मानते हैं हम? जिसका वैल्यू स्वतंत्र होता है। तो ध्यान से देखो, परिमेय संख्या का हर उसके अंश से दो अधिक है। इसका मतलब जो हर है वो अंश के ऊपर निर्भर करता है और जो अंश है वो स्वतंत्र है, ठीक है। तो चलिए हल करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम हल लिखते हैं और यहाँ पर लिखेंगे माना अंश बराबर x। क्या मानेंगे? अंश बराबर x, तब हर बराबर हर उसके अंश से दो अधिक है। समझ आ रहा है? तो यहाँ पर अंश को हमने क्या माना है? X माना है, तो हर क्या हो जाएगा? X धन दो, ठीक है। तब आपका जो परिमेय संख्या है वो क्या होगा? तब मूल परिमेय संख्या बराबर अंश बटे हर बराबर x बटे x धन दो। अब इसको आपको याद रखना है कि आपका मूल परिमेय संख्या क्या है। अब आगे देखिए क्या दिया है, यदि अंश चार गुना कर दिया जाए और हर में आठ जोड़ दिया जाए तो नवीन संख्या चार बटा तीन हो जाती है। यह आपका जो सेकंड कंडीशन है उसके हिसाब से आपका समीकरण बनेगा, ठीक है। तो हम क्या लिखते हैं, अब प्रश्नानुसार, देखो एक एक चीज को आपको उत्तर लिखते समय लिखना नहीं है, जो आपको प्रश्न में लिख के दिया है उसी को आप फिर से उतार रहे हो, उसका कोई मतलब नहीं है, इसलिए हम प्रश्नानुसार शब्द का प्रयोग करेंगे। ठीक है, प्रश्नानुसार। अब प्रश्न में क्या बोलता है भाई कि जो आपका अंश है उसको चार गुना कर दिया जाए। चार गुना करने का मतलब है जो ये आपका अंश है इसमें आपको चार का गुना करना है। ये जो आपका अंश है ऊपर में जो संख्या है उसके साथ क्या का गुना करोगे, चार के साथ, तो ये क्या चार एक्स हो जाएगा। एक्स के साथ चार का गुना करोगे तो क्या बनेगा, चार एक्स बनेगा। ठीक है, और हर में हमको क्या जोड़ना है, आठ जोड़ना है। हर में क्या जोड़ना है, आठ। तो यहाँ पर हर क्या है भाई, एक्स धन दो है, एक्स धन दो है, इसमें क्या करना है अपन को, आठ को जोड़ना है। इस तरीके से आठ को जोड़ देंगे तो जो संख्या है, ये जो आपको नई संख्या प्राप्त हो रही है, एक्चुअल एक्चुअल में ये जो नई संख्या वो किसके बराबर हो जाती है, चार बटा तीन के बराबर हो जाती है। ठीक है, तो अपन को लिखना क्या है उसको देखो, इसके बराबर में चार बटा तीन लिखना है। ठीक है, चार बटा तीन लिखना है और आपको एक समीकरण प्राप्त हो रहा है, इसको आपको हल करना है तो x के वैल्यू प्राप्त होंगे। ठीक, तो यहाँ पर हम इसको आगे हल करना शुरू करते हैं। देखो यहाँ पर यदि कुछ सरल हो सकते हैं, जैसे यहाँ पर सरल हो सकता है तो उसको पहले सरल करना रहता है। ठीक है, ये चार एक्स है, यहाँ पर एक्स धन आठ और दो को जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। दूसरे साइड में क्या दिया है, चार बटा तीन दिया है। ठीक है, अब जब ये सरल नहीं हो सकता तो हम क्या करते हैं, तिर्यक गुना करते हैं। तिर्यक गुना करेंगे तो कैसे होगा उसको देखो, ये आपका चार एक्स है, ये तीन जो है कि इधर जाके क्या करेगा, गुना करेगा। चार एक्स के साथ ये जो तीन है वो क्या करेगा, गुना करेगा, और दूसरे साइड में जो चार है वो किसके साथ गुना करेगा, इन दोनों के साथ गुना करेगा। तो ऐसे एक्स धन दस। ठीक है, अब यहाँ पर यदि आप कुछ चीज को नोटिस कर सको तो क्या है उसको देखो, ये चार एक्स और तीन आपस में क्या है, गुना है। चार एक्स और तीन क्या है, आपस में गुना है। यहाँ पर चार जो है कि गुना है एक्स धन दस के साथ। तो जब दोनों साइड में कॉमन संख्या का गुना रहता है, दोनों साइड में कॉमन संख्या का गुना रहता है तो आपस में कट जाते हैं। क्या होते हैं, आपस में कट जाते हैं। तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, तीन एक्स मिलेगा, और दूसरे साइड में क्या मिलेगा, एक्स धन दस मिलेगा। दूसरे साइड में क्या मिलेगा, एक्स धन दस मिलेगा। अब क्या करेंगे, जो ये एक्स है इसको पक्षांतर करके पहले साइड में लाएंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ऋण एक्स हो जाएगा, दूसरे साइड में आपका दस बचा है। ठीक है, तीन एक्स में से एक एक्स को घटाओगे तो आपको मिलेगा दो एक्स, और यहाँ पर आपको मिला है दस। अब क्या करना है, ये जो दो है ना, इसको आपको तिर्यक गुना करना है, तो वो कहाँ चले जाएगा, दस के हर में चले जाएगा। तो आपको x का जो वैल्यू है वो आपको मिलेगा x बराबर पाँच। X बराबर क्या मिल जाएगा, पाँच मिलेगा। अतः मूल परिमेय संख्या, मूल परिमेय संख्या, देखो आपने ऊपर में ही लिखा है मूल परिमेय संख्या क्या होगा, क्या होगा, x बटे x धन दो। इसमें क्या करना है, आपको वैल्यू रखना है x बराबर पांच, तो क्या हो जाएगा पांच बटे पांच धन दो, मतलब पांच बटे सात। ठीक है, तो ये आपका आंसर है। ये प्रश्न क्रमांक सात को देखते हैं। प्रश्न क्रमांक सात क्या बोलता है, अनुराग और आकांक्षा की आयु का अनुपात सात अनुपात पांच है। छह वर्ष बाद आयु पांच अनुपात चार के अनुपात में हो जाती है, दोनों के आयु ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो इस प्रकार के प्रश्नों को कैसे सॉल्व करते हैं उसको देखिए। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर हल लिख लेता हूँ, फिर डैश करूंगा। ठीक है, और यहाँ पर जो जानकारी दिया हुआ है ना उसको अपन को लिखना पड़ेगा। ठीक है, दिया है अनुराग और आकांक्षा की आयु का अनुपात बराबर सात अनुपात पांच। ठीक है, अब अपन को करना क्या है, इस अनुपात के अनुसार इनके जो उम्र है उनको मानना है। इस अनुपात के अनुसार इनकी जो उम्र है उनको मानना है। तो याद रखना, जैसे अनुराग का नाम पहले आया है तो यहाँ पर जो अनुपात में जो पहली संख्या है वो अनुराग के लिए है। ठीक है, और आकांक्षा का नाम बाद में आया है तो ये जो अनुपात में दूसरी संख्या है वो आकांक्षा के लिए। ठीक है, तो अपन को यहाँ पर मानना पड़ेगा। माना अनुपात अनुसार अनुराग की आयु, अनुराग की आयु बराबर सात एक्स तथा आकांक्षा की आयु, आकांक्षा की आयु बराबर पाँच एक्स है। ठीक है, तो हमने क्या किया, अनुपात के अनुसार उम्र को माना है। ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान दो, जो नेक्स्ट कंडीशन है वो क्या बोलता है, छह वर्ष बाद आयु पांच अनुपात चार के अनुपात में हो जाती है। छह वर्ष बाद आयु पांच अनुपात चार के अनुपात में हो जाती है। ठीक है, तो इसको समझना ये क्या बोलता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखते हैं छह वर्ष बाद। ठीक है, छह वर्ष बाद क्या होगा उसको देखो। अनुराग की आयु, अनुराग की जो वर्तमान आयु है उसमें छह जोड़ दो तो छह वर्ष बाद की आयु हो जाएगी। ठीक है, इसी तरीके से जो आकांक्षा है, आकांक्षा की जो वर्तमान आयु है उसमें आप छह जोड़ दो तो छह वर्ष बाद की आयु आपको प्राप्त हो जाएगा। अब आपको प्रश्न क्या बोलता है कि दोनों के जो आयु है उसमें जो अनुपात है वो किसके बराबर हो जाता है, पांच अनुपात चार के बराबर हो जाता है। तो उसको अपन को यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तब प्रश्नानुसार, अब यहाँ पर प्रश्नानुसार आ गया। ठीक है, प्रश्नानुसार सेवन एक्स प्लस सिक्स अनुपात पांच एक्स धन छह बराबर कितना भैया, कितना, पांच अनुपात चार। ठीक है, तो यहाँ पर पांच अनुपात चार लेना है। अगेन यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि यहाँ पर प्रश्न में शुरू में अनुराग बोला था, फिर आकांक्षा बोला था, तो अनुपात जो है कि पहला वाला अनुराग के लिए हो गया, दूसरा वाला आकांक्षा। और यहाँ पर आपको नाम नहीं दिया है तो यहाँ पर आपको समझना है इसके अनुसार अनुराग के लिए पांच और आकांक्षा के लिए चार। ठीक है, तो उसी को मैंने यहाँ पर लिखा है। ये पहला वाला किसका था, अनुराग का, सेकंड वाला किसका था, आकांक्षा का, तो यहाँ पर भी ये अनुराग, ये आकांक्षा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है यार। ठीक है, आगे क्या करना है, ये जो अनुपात वाला जो रिलेशन दिया है इसको हमको क्या करना है, बटा में चेंज कर लेना है इस तरीके से। ठीक है, ये बटा में चेंज हो गया। अब इसके बाद हमको क्या करना है, इसको सिंपली हल करके x का मान को ज्ञात करना है। ठीक है, तो क्या करना पड़ेगा, ये चार है, इसका तिर्यक गुना इधर करेंगे और ये पांच एक्स धन छह है, इसको तिर्यक गुना करके दूसरे साइड में ले जाएंगे। तो seven x plus six into four equal to five into five x plus six.
आगे देखेंगे क्या होगा, चार का गुना इनके साथ होगा तो चार सत्ते अट्ठाईस एक्स, फिर चार का गुना धन छः के साथ करेंगे तो चार छक्के चौबीस, ठीक है। दूसरे साइड में देखो पांच का गुना पांच एक्स के साथ होगा तो पांच एम पच्चीस एक्स, फिर उसके बाद पांच का गुना धन छः के साथ होगा तो धन पांच छक्के तीस, ठीक है। अब क्या करेंगे, एक्स वाले हैं उसको एक साइड में रखेंगे, बिना एक्स वाले को दूसरे साइड में रखेंगे। तो ये जो अट्ठाईस एक्स है इसको यहीं रहने देते हैं, पच्चीस एक्स को इस साइड से इस साइड में लाएंगे तो ये हो जाएगा ऋण पच्चीस एक्स हो जाएगा। दूसरे साइड में तीस पहले से है, धन चौबीस को दूसरे साइड में ले जाएंगे तो ये हो जाएगा ऋण चौबीस, ठीक है। अट्ठाईस एक्स में से पच्चीस को घटाएंगे तो अपन को मिलेगा तीन एक्स, और यहाँ पर तीस में से चौबीस घटाएंगे तो अपन को मिलेगा छह, ठीक। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो तीन है उसका तिर्यक गुना करेंगे। तीन का क्या करेंगे, तिर्यक गुना करेंगे तो वो चले जाएगा छह के हर में, ठीक है। तीन का हमने क्या किया, तिर्यक गुना किया तो वो छह के हर में आ गया। तो यहाँ पर अपन को x का वैल्यू मिलेगा तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तो x का वैल्यू यहाँ पर अपन को मिल रहा है दो। कितना मिल रहा है, दो मिल। यहाँ पर ध्यान दो, हमने शुरू में उम्र को कितना माना था, हमने अनुराग की आयु को सात एक्स माना था और आकांक्षा की आयु को पांच एक्स माना था। तो इसी के अनुसार आपको इनके उम्र मिलेंगे, ठीक है। तो उसको आपको क्या लिखना है, अतः अनुराग की आयु बराबर सात एक्स, ठीक है, बराबर सात गुना एक्स का वैल्यू कितना अभी प्राप्त किए, दो प्राप्त किए, तो अपन को इसका उम्र मिल रहा है चौदह वर्ष, ठीक है। तथा आकांक्षा, आकांक्षा भाई आकांक्षा नहीं है, आकांक्षा की आयु बराबर पांच एक्स बराबर पांच गुना दो दस वर्ष, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इसके आंसर को कंप्लीट करना है। तो आठवां नंबर का प्रश्न देखते हैं और ये इस प्रश्नावली का आखिरी प्रश्न है और इस पाठ का भी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम हल लिख लेते हैं और प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। मनीषा की माँ की आयु मनीषा की आयु की तिगुनी है, ठीक। चार वर्ष बाद माँ की आयु मनीषा की आयु से ढाई गुनी हो जाती है। दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर ध्यान से पढ़ो, मनीषा की माँ की आयु, माँ की आयु मनीषा की आयु की तिगुनी है, मतलब कि जो मनीषा की आयु है वो क्या है, स्वतंत्र है, और माँ की आयु उसके आयु के अनुसार निर्धारित होगी। तो यहाँ पर आपको माना शब्द से शुरू करना पड़ेगा। माना मनीषा की आयु बराबर एक्स वर्ष, तब मनीषा की माँ की आयु, मनीषा की माँ की आयु क्या बोला है भैया? तीगुनी। तीगुनी मतलब तीन से गुना कर देना है, तीन वर्ष हो गया। ठीक है, अब ये बोलता है चार वर्ष बाद, क्या बोला है? चार वर्ष बाद। ठीक, चार वर्ष बाद माँ की आयु मनीषा की आयु की ढाई गुनी हो जाती है। ठीक है, अब चार वर्ष बाद दोनों का उम्र भी तो चेंज होगा ना, है कि नहीं? तब चार वर्ष बाद मनीषा की आयु, मनीषा की आयु कितनी होगी? एक्स धन चार। ठीक है, मनीषा की माँ की आयु कितनी हो जाएगी? मनीषा की माँ की आयु तीन एक्स धन चार। ठीक है, तो ये चार वर्ष बाद दोनों की जो उम्र है वो चेंजेस हो जाएगा। अब अपन को क्या करना है? प्रश्न अनुसार शब्द का प्रयोग करना है। ठीक है, क्यों करना है? क्योंकि उसी के अनुसार तो आप लिखोगे ना, प्रश्नानुसार। देखो प्रश्न क्या बोलता है, चार वर्ष बाद माँ की आयु मनीषा की आयु से ढाई गुनी हो जाती है। ये जो कंडीशन है इसके अनुसार हमारा समीकरण बनेगा। कैसे बनेगा उसको देखो। मनीषा की माँ की आयु कितनी दिया है? तीन एक्स धन चार। ये ढाई गुना हो जाता है। ढाई गुना का मतलब क्या होता है? दो दशमलव पाँच या दो सही एक बटा दो। ठीक है, तो ढाई को कैसे लिखते हैं? दो सही एक बटा दो ऐसे लिखते हैं। ठीक है, दो सही एक बटा दो, इसका मतलब है ढाई। ठीक है, गुना हो जाता है किसके? मनीषा की आयु के, एक्स धन चार। तो इस तरीके से हमको एक समीकरण प्राप्त होगा। इस समीकरण को जब हल करेंगे तो हमें x का वैल्यू प्राप्त होगा और x का वैल्यू प्राप्त होगा तब हमें मनीषा की आयु और मनीषा की माँ की आयु पता चलेगी। ठीक है, तो यहाँ पर चलो इसको हल करना शुरू करते हैं। यहाँ पर निर्देशित कर्ता का चिन्ह लगा लेते हैं। ये तीन एक्स धन चार है, इसको यही रहने देता हूँ। यहाँ पर जो ये दिया है इसको पहले हम सॉल्व करेंगे। देखो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, दो दूनी चार, दो दूनी चार, चार धन एक पाँच, पाँच हो गया और बटे में ये जो दो है वही रहता है। ठीक है, इसको कैसे करते हैं फिर से समझो। दो और दो का गुना, यहाँ पर ये दो है और ये सामने में जो संख्या रहेगा उसका गुना करेंगे। दो दूनी चार, चार और एक पाँच, पाँच बटे दो, पाँच बटे दो मतलब ढाई। ठीक है, गुना एक्स धन चार।
अब आगे इसमें क्या करना है, ये जो दो है बटे के नीचे में, इसको दूसरे साइड में ले जाना है, ठीक है। तीन एक्स धन चार हो जाएगा और इसके साथ गुना होगा दो का, और यहाँ पर पांच जो पहले से है उसका गुना हो जाएगा एक्स धन चार का, ठीक। यहाँ पर यहाँ तक तो सब समझ आ गया, अरे बाबा। अब आगे देखते क्या करेंगे, दो का गुना इनके साथ करेंगे, दो तिया छह एक्स, दो चौक आठ और बराबर पांच का गुना एक्स के साथ करेंगे तो पांच एक्स, पांच का गुना धन चार के साथ करेंगे तो ट्वेंटी, ठीक। यहाँ तक तो आपको और समझ आ गया होगा। अरे भैया यहाँ पर हमने किया क्या था, तिर्यक गुना, लेकिन मैंने यहाँ पर लिखा क्यों नहीं, ठीक है, जरूरी नहीं है, ठीक है, लिखना जरूरी नहीं है, तिर्यक गुना कर रहे हैं, पक्षांतर कर रहे हैं, ऐसा जरूरी नहीं है। लेकिन यदि हम उसको लिखते हैं तो हमको याद रहता है कि हम यहाँ पर ये कर रहे हैं। और स्कूल में जब हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि टीचर क्या कर रहा है, है ना, उसका नाम क्या है, इसलिए उसको लिखवाया जाता है, नहीं तो नहीं लिखोगे तो भी चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर नहीं लिखे भैया, ऐसे लिख देने से ज्यादा अच्छा रहेगा, है ना। तो यहाँ पर लिख दो क्या, तिर्यक गुना, तिर्यक गुना करने पर, ठीक है। तो ऐसा आपको लिखना चाहिए, नहीं लिखोगे तो भी चलता है। अब यहाँ पर देखो छह एक्स धन आठ है, यहाँ पर पाँच एक्स धन ट्वेंटी है, इसको और ज़्यादा सरल नहीं कर सकते दूसरे साइड में, तो अपन क्या करेंगे, एक्स वाले को एक साइड में रखेंगे और बिना एक्स वाले को दूसरे साइड में। तो छह एक्स पहले से है, ये जो पाँच एक्स है दूसरे साइड में ट्वेंटी के साथ धन का रिलेशन में है, इसको इस साइड में लाएंगे तो पक्षांतर होके आएगा, पक्षांतर होके आता है तो धनात्मक पाँच एक्स ऋणात्मक पाँच एक्स बन जाता है, ठीक है। कितने बार बताया हूँ यार, इसको याद रखना चाहिए, है ना। और यहाँ पर धन ट्वेंटी है तो इसको ऐसा रख देते हैं हम, और ये धन आठ जब दूसरे साइड में जाएगा तो क्या बन जाएगा, ऋण आठ। यहाँ पर क्या किए हैं, यहाँ पर हमने पक्षांतर किए, तो इसको आपको पता होना चाहिए पक्षांतर करने पर, ठीक है। तो इस तरीके से इसको लिखा जाता है। अब आगे देखो, छह एक्स में से पांच एक्स घटाओगे तो सिंपली एक एक्स बचेगा, और दूसरे साइड में बीस में से आठ घटाओगे तो कितना बचेगा, बारह बचेगा, ठीक है। तो ये हो गया, अब आपको एक्स का वैल्यू मिल गया। अब इसके अनुसार आपको मनीषा की आयु और मनीषा की माँ की आयु प्राप्त हो जाएगी। तो अपन को कैसे करना है, यहाँ पर अतः शब्द को प्रयोग करना है। क्या करेंगे, अतः, अतः मनीषा की, मनीषा की आयु बराबर एक्स बराबर बारह वर्ष, ठीक है, तथा मनीषा की माँ की आयु, मनीषा की माँ की आयु बराबर तीन एक्स बराबर तीन गुना बारह, ठीक है, बराबर छत्तीस वर्ष। तो इस तरीके से आपको दोनों के उम्र प्राप्त हो जाएंगे और आपका आंसर कंप्लीट होता है। ये वाला जो पार्ट है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट पार्ट के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो चैनल के साथ बने रहो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो से आपको यदि कुछ सीखने मिला होगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, पढ़ाई करना, मन लगा के पढ़ाई करना। Thank you, best of luck.